गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल अच्छी हूँ। आशा करती हूँ आप भी बहुत ही अच्छे से होंगे, मस्त होंगे, मज़े में होंगे, मेरा व्लॉग देख रहे होंगे। तो दोस्तों अभी सुबह के 5:30 बज रहे हैं, चाय बनाने जा रही हूँ और इन सब्जी वालों को अभी आना होता है जब मैं वॉइस एडिट कर रही होती हूँ। तो अभी चाय बना रही हूँ सुबह। और चाय के लिए दोस्तों मैं थोड़ी लेमन ग्रास छत से ले आई थी, वो डालूंगी चाय में। थोड़ा सा कफ खांसी वगैरह हो रही है सबको ही, पापा जी को भी और हम सबको भी थोड़ा सा ना कफ हो रहा है गले में, तो फिर सोच रही हूँ इसकी चाय बनाकर पीते हैं एक दो बार, तो इससे ना कफ खांसी ठीक हो जाता है, जो लेमन ग्रास और ये मरवे के पत्ते होते हैं ना इससे। और ये चने की दाल दोस्तों, रात को मैंने चने की दाल और घिया बनाई थी, वो बची हुई है, तो अभी यूज़ कर लूँगी। देखती हूँ क्या बनाती हूँ, अभी सोचा नहीं है कुछ ऐसा ख़ास, तो देखती हूँ क्या बनाती हूँ ब्रेकफास्ट में। और यहाँ पर दोस्तों चाय में डाल दिया है मैंने दूध उबलने के बाद, और बस अब ये उबलती रहेगी जब तक कलर नहीं आ जाता। फिर उसके बाद छान कर चाय पीते हैं सुबह की। और अभी दोस्तों चाय पीने के बाद फिर तैयारी करूँगी मैं नाश्ते की, तो सब कुछ आपके साथ शेयर करती रहूँगी, तो बने रहिएगा व्लॉग में और देखते रहिएगा व्लॉग को। चाय में कलर आ गया है अच्छा सा, और अब बस चाय को मैंने छान लिया है, तो बस चाय दे देती हूँ। और ये 2 कप में चाय है, पहली हस्बैंड को अंदर दे दूँगी और पापा जी को दे आऊँगी, अभी सो रहे हैं। और इधर ग्लास में मैंने चाय अपने लिए डाल ली है, मैं ग्लास में ही चाय पीती हूँ, तो बस पहले चाय पी लेते हैं।
चाय पीने के बाद दोस्तों देख लीजिए आप, माँ के दर्शन भी कर लीजिए, लाइव वैष्णो माँ की आरती चल रही है। और अभी इस वक्त दोस्तों बज रहे हैं सुबह के 7:30 और मैं बनाने की तैयारी कर रही हूँ नाश्ता। और यहाँ पर जो है आज नाश्ते में सब लोगों ने बोला कि वो कुछ हल्का ही खाएंगे, तो मैं सेवइयाँ जो हैं उन्हें रोस्ट कर रही हूँ, अच्छे से सेक लेती हूँ इन्हें। और सेकने के बाद इन्हें जो है ना मैं बॉयल करके बनाती हूँ। कैसे बनाती हूँ सारी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो देखते रहिएगा व्लॉग को और व्लॉग में बने रहिएगा।
तो सेवइयाँ दोस्तों अच्छे से जो है ना मैंने सेक ली है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं की है, हल्की हल्की सी करी है, बस कलर सा आ गया है। और इधर मशीन भी लगा दिया है एक तरफ, तो कपड़े भी धुलते रहेंगे अभी। तो अभी लगाऊंगी तो 12 बजे तक धुलेंगे। और यहाँ पर सेवइयों में मटर डालूंगी मैं, तो वो मटर निकाल लेती हूँ। और फ्रिज भी ना दोस्तों बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है, ये भी साफ़ करना है। देखती हूँ कब टाइम मिलता है, तो जैसे ही टाइम मिलेगा साफ़ करूँगी। ये देख लीजिए कलर आ गया है सेवइयों में। तो बस इनको ना मैं प्लेट में एक में निकाल लेती हूँ अलग से, और फिर इनको क्या है बॉईल करूँगी मैं। और पानी जो है वो मैं गरम करने बस अभी चढ़ा देती हूँ एक तरफ। ये देख लीजिए पानी जो है हल्का हल्का सा निवाया सा हो गया था, बस मैंने तभी ना इसमें सेवइयाँ डाल दी। तो बस अपने आप ये थोड़ी देर में बॉईल हो जाएंगे, बहुत जल्दी हो जाती हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। तो बस इनको बॉईल कर लेती हूँ। और इसके साथ ही जो मटर मैंने निकाली है ना फ्रीज़र में से, वो मटर भी मैं इसी में ही डाल दूँगी ताकि वो भी बॉयल हो जाएंगी। क्योंकि मटर दोस्तों अगर मैं आलू और प्याज के साथ छोंक दूँगी ना तो वो थोड़ी सी अजीब सी हो जाती हैं, और इसमें डालकर बॉयल करके डालती हूँ ना तो वो खिली खिली रहती हैं, बहुत अच्छी लगती हैं तो मटर। और यहाँ पर आलू जो हैं मैंने छोटे छोटे काट लिए हैं, धो लिए हैं अच्छे से, बस इनको छोंक देती हूँ। और प्याज थोड़ी सी थी आज, कम थी, तो मैंने सोचा जितनी है बस उतनी ही डाल देती हूँ। थोड़ी सी प्याज पड़ी हुई थी मेरे पास, तो बस 2 या 3 ही प्याज थी छोटी छोटी, बस मैंने वो ही डाल दी। और आलू छोंक दिए हैं, बस इसमें नमक और हल्दी डाल के ना इसको मैं ढककर पका लूँगी अच्छे से। जब ये पक जाएगा और एक तरफ जो सेवइयाँ हैं वो भी बॉयल हो जाएंगी, फिर उनको जो है ना मैं छान कर फिर इसमें मिक्स करूँगी मसाले डालकर। ये देख लीजिए जो सेवइयाँ हैं ना वो अच्छे से बॉयल होने लगी हैं। बस एक तरफ अब मैं टमाटर भी जो है ना वो चॉपर में अच्छे से चॉप कर लेती हूँ। और बहुत ज़्यादा मोटे जो टमाटर हैं ना वो इसमें अच्छे नहीं लगेंगे, तो मैंने अच्छे से ना चॉप कर लूँगी, इसके अंदर चॉपर में हो जाएंगे। बस इन्हें चॉप करके और फिर मैं आलू और प्याज इतने पक जाएंगे फिर उसमें मिक्स कर दूँगी। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाती हूँ, कुछ ऐसा मतलब ख़ास नहीं डालती हूँ। बस एक इंग्रेडिएंट है जो इसमें मैं डालती हूँ जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, वो है मैगी मसाला। तो वो मैं मिक्स ज़रूर करती हूँ, एक पैकेट डाल देती हूँ, तो उससे क्या है ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा सा हो जाता है। और थोड़ा सा आप इसमें ना गरम मसाला भी डाल दो तो फिर उससे टेस्ट अच्छा आता है। आप लाल मिर्च अगर ना ही डालो तो अच्छा है, वैसे अगर डालनी है तो हल्की सी ही डालना।
तो बहुत अच्छा रहता है। और अगर बच्चे हैं घर में छोटे तो फिर अगर लाल मिर्च के बिना बनाएंगे और इस तरीके से बनाएंगे ना खाली मैगी मसाला डाल के, तो उन्हें टेस्ट ना मैगी का आएगा, ऐसा मतलब मैगी जैसा टेस्ट लगेगा और वो खा भी पाएंगे। और ये सूजी की होती है ना सेवइयाँ, तो फिर नुकसान भी नहीं करती हैं, क्योंकि मैगी तो मैदा की होती है तो वो फिर भी नुकसान करती है, लेकिन ये सूजी की होती है तो नुकसान नहीं करती। तो ये बॉयल हो चुकी है, मैंने जो जाली वाली टोकरी है उसमें इसको छान के रख लिया है। और इधर मैंने डाले हैं इसमें आलू पक गए थे, थोड़ी सी लाल मिर्च, और ये मैगी मसाले का एक पूरा पैकेट मैं इसमें डाल दूँगी। और गरम मसाला आज मैंने डाला नहीं था क्योंकि ये ना लाल मिर्च डाल दी थी थोड़ी सी, इसलिए मैंने गरम मसाला आज डाला नहीं है। तो बस अब इसको मिक्स कर दूँगी और उसके बाद इसमें जो सेवइयाँ हैं ना वो मैं मिक्स कर दूँगी। बहुत इजीली बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनाने में, और सुबह सुबह ना नाश्ते में बहुत अच्छी लगती हैं। और अगर आप बच्चों को भी लंच में दे रहे हैं ना तो ऐसे खिली खिली ही रहेंगी ये दोपहर तक ना, ऐसे पुलाव की तरह रहती हैं, बहुत खिली हुई, बहुत अच्छी लगती हैं। ये देख लीजिए, बस नमक डाल के बस अब इन्हें मिक्स कर दूंगी अच्छे से। तो अच्छे से मिक्स कर ली हैं दोस्तों मैंने, देख लीजिए आप। और खिली खिली बनी है। थोड़ी सी प्याज और अगर डालती तो और अच्छी सी लगती है, प्याज से ना इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस अब बस खा लेते हैं हम लोग भी, नाश्ता कर लेते हैं। आइए आप भी नाश्ता कर लीजिए। और नाश्ता करने के बाद दोस्तों मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर के बाद, तो बने रहिएगा आप व्लॉग में। नाश्ता हो गया है दोस्तों। नाश्ते के बाद अभी टाइम हो रहा है दोपहर के ना 12:30 बज रहे हैं। तो फिर मैंने सोचा आज ना थोड़ी मेरी अलमीरा ना ख़राब सी हो रखी थी, मैंने सोचा उसे अरेंज कर देती हूँ। और उसके लिए ना मैंने ये अरेंज करने के लिए बैग्स मंगाए हैं, ऑनलाइन ऑर्डर किए थे। तो इसमें ना मेरी काफ़ी सारी ना साड़ियाँ थी, जो हैवी हैवी साड़ियाँ हैं या फिर जो मैं नहीं भी पहनती, वो भी मैंने सोचा इसमें ना अच्छे से अरेंज करके रख दूँ, क्योंकि इस तरीके से टांग कर रखते हैं ना अलमारी में तो वो ख़राब हो जाती हैं। तो मैंने कहा इस पर फिर ना इस तरीके से रखूँगी तो धूल मिट्टी वगैरह का भी ना डर नहीं रहता और गंदे हाथ भी नहीं लगते हैं। और इस तरीके से ना पैक्ड रहती हैं साड़ियाँ। ये देख लीजिए, मैंने ना ऐसे ना इनको पैक कर दिया है इस बैग में और बस इनको सेट करके रख रही हूँ सबको। और काफ़ी दिन से सोच रही थी, बस टाइम नहीं मिल पा रहा था। मैंने बैग्स ना काफ़ी दिन से मंगा के रखे हुए थे, तो फिर मैंने सोचा चलो आज इनको डाल देती हूँ।
तो यहाँ पर दोस्तों सारे जो साड़ियाँ हैं वो मैं अरेंज कर कर के रख रही हूँ। 2 से 3 बैग मैं बना चुकी हूँ, बस इनको रख दूँगी अलमीरा में। और आज का व्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आप कल मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।